हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल में। आज हम आपके साथ एक बहुत ही सुंदर डिज़ाइन लेकर आए हैं। शायद ही आपने ये डिज़ाइन पहले कभी बनाया हो। ये डिज़ाइन है आप अपने घेरे में अपने बाजू के आगे बनाकर रेडी कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने ये कपड़े के पीस लिए हैं। दो रंग के आपने इस तरह के पीस लेने हैं। इसकी जो लंबाई और चौड़ाई वो आपने साढ़े तीन बाय साढ़े तीन रखी है। इस वाले पीस की मैंने साढ़े तीन रखी है और ये जो पीस है इसकी मैंने थोड़ी कम रखी है क्योंकि ये ऊपर की तरफ लगेगा। ये मैंने तीन रखा है, तो उसकी साढ़े तीन है, इसकी तीन बाय तीन है। तो इसको हम इस तरह फोल्ड करेंगे और एक ट्रायंगल बना लेंगे। ये दो ट्रायंगल हमारे हैं, इसको एक दूसरे के ऊपर रखना है। ये जो छोटे वाला ट्रायंगल है ऊपर की तरफ आएगा, इसको ऐसे रखते हुए एक इसके ऊपर सिलाई लगा लेंगे। अगर आप यहाँ पे तीन रंग के बनाना चाहते हैं तो तीन रंग के भी बना सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे दो रंग के यूज़ कर रही हूँ। अब हम इसको ऊपर एक सिलाई लगा लेते हैं। इस तरह के हमने काफ़ी सारे पैटर्न मतलब ऐसे काफ़ी सारे डिज़ाइन बना लेने हैं। इसको हम कट कर लेंगे और देखिए ऐसे से ये हमारे डिज़ाइन बनने हैं। ऐसे बना लेते हैं। ये मैंने काफ़ी सारे ऐसे इस वाले डिज़ाइन बना लिए हैं। आप इनको अब साइड में कर लीजिए। अब यहाँ पे कपड़े की पट्टी ली है, ये सीधी पट्टी है, ये डेढ़ इंच चौड़ी है, ये औरेब नहीं है, सीधी है। तो इसको इस तरह फोल्ड करेंगे और फोल्ड करके इसके ऊपर एक सिलाई ऐसे लगा देते हैं। इसको हमने सीधा कर लेना है, तो सीधा करके ये पट्टी हमारी लग जाएगी। अब सिलाई हमने इसके ऊपर लगा ली है। इस तरह हम इसे सीधा कर लेंगे। सीधा करके इसको हमने प्रेस कर लेना है बाद में, ताकि ये इसकी जो सिलाई है वो अंदर की तरफ चली जाए। देखिए इस तरह मैंने ये सिलाई ली है। सिलाई की हेल्प से हम इसको इस तरह सीधा कर लेते हैं और जो ये बीच वाली सिलाई होती है इसको सेंटर में रखते हुए आपने प्रेस कर लेना है। ये सिलाई हमारी साइड में नहीं होनी चाहिए। तो अब हम डिज़ाइन को बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे हमने एक पेपर लिया है। इस पेपर की जो लंबाई है वो आपने अपने प्लाजो या फिर बाजू के हिसाब से रखनी है। इस तरह ये हमारा प्लाजो है चौदह इंच, तो हमने इसको पंद्रह इंच रखा है। अब हम यहाँ पे इसकी लंबाई जो छोटे वाले हिस्से में चौड़ाई होती है वो साढ़े तीन रखेंगे और इसको हाफ कर लेंगे। बीच में से आपने एक निशान बना लेना है हाफ का। मैंने इस तरह हाफ का निशान बना लिया है। अब इस ट्राइंगल को हमने इस तरह जोड़ना है। ट्राइंगल को जब आप जोड़ रहे हो तो जो बीच का निशान है, जो ये हमारा सेंटर का निशान है, उसके बिल्कुल ऊपर रखना है, जैसे बिल्कुल साथ रखना है कि दूसरा ट्रायंगल इसके बिल्कुल सामने आएगा। तो इसके ऊपर अब सिलाई लगाते हैं। जो नेक्स्ट वाला ट्रायंगल है उसको उसके बिल्कुल साथ रखना है, लेकिन उससे पहले एक ये हमारी डोरी है जो हमने बनाई थी, इसके ऊपर रख के अटैच करेंगे। देखिए ये हमने दूसरा ट्रायंगल इसके ऊपर रख लिया है, ऐसे बिल्कुल साथ में लाते हुए, और इसके ऊपर इस तरह डोरी को रख देंगे। डोरी हमारी ऊपर से कट जाएगी, वो बाद का काम है। तो यहाँ पे अब सिलाई को सीधा कर लेते हैं। तो यहाँ पे इसकी जितनी लंबाई है उतना इसको कट कर देते हैं और दूसरा ट्रायंगल हम फिर से रखेंगे ऐसे ही। इस तरह रखते हुए फिर से एक डोरी रखेंगे। इसी तरह हमने इस पूरे पैटर्न को रेडी कर लेना है। दूसरी साइड का भी फिर मैं आपको दिखाती हूँ कैसे करना है। इसी तरीके से ये सारा पैटर्न हमारा रेडी हो जाएगा। दूसरी साइड कैसे करना है वो मैं आपको दिखाती हूँ।
अब एक साइड का डिज़ाइन हमारा बन गया है, अब दूसरी साइड भी सेम हमने ऐसे ही बनाना है। एक ट्रायंगल इस तरह लेते हैं और जो पहले वाला ट्रायंगल है उसके बिल्कुल सामने रखेंगे इसको, सामने रख, एक दूसरे के ऊपर नहीं लगाना है, मतलब इसके सामने ही रखना है। सामने रखते हुए इस तरह सिलाई लगा देंगे। और ये जो डोरी है सेम वैसे ही हमने दोनों ट्रायंगल के ऊपर रख के अटैच करनी है। देखिए इस तरह मैं इसको इसके ऊपर रख रही हूँ और ये इसके जो बीच के कॉर्नर है ये भी आपस में मिलने चाहिए और डोरी को हम इस तरह रखेंगे और रखते हुए हम इसको स्टिच कर देंगे। फिर ऐसे ही हम पूरे पैटर्न को कंप्लीट कर लेते हैं। अब जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है दोनों साइड से उसकी फिनिशिंग कर देते हैं। बिल्कुल पेपर के बराबर हमने इसको कर लेना है। दोनों साइड से मैंने इसकी कटिंग कर दी है। अब इसको हमने जोड़ना है अपने प्लाजो में, लेकिन उससे पहले एक नीचे की तरफ पट्टी लगाएंगे। ये हमने दो इंच चौड़ी एक पट्टी ले ली है। अब इसको इसके नीचे रखेंगे इस तरह, इस तरह सिलाई लगा लेते हैं। अब ये सिलाई हमने लगा दी है। एक्स्ट्रा पट्टी को हम इस तरह कट कर देते हैं और अब जो ये पट्टी है इसको हमने ऊपर की तरफ फोल्ड करना है। पहले एक सिलाई दबाव की लगा देंगे। दबाव की सिलाई लगाते हुए इसको ऊपर से अब हमने फोल्ड कर देना है। इस तरह थोड़ा सा अंदर की तरफ करेंगे और ऊपर की तरफ फोल्ड करते हुए एक सिलाई लगा देंगे, उससे इसमें फिनिशिंग आ जाएगी। ये हमारा नीचे वाला हिस्सा हो जाएगा। अब हमने अपना प्लाजो लिया है, इसके ऊपर इसको अटैच करेंगे। अब हम पैटर्न को इस तरह उल्टा रखते हैं, इसके ऊपर सीधा प्लाजो है हमारा, पैटर्न हमारा उल्टा है। इसको इसके ऊपर रखेंगे और एक सिलाई नीचे अपना मार्जिन छोड़ते हुए अटैच कर देते हैं। अब इसको सीधा करते हुए इसके ऊपर एक दबाव की सिलाई लगा देनी है, जिससे ये उठेगा बिल्कुल नहीं। अब हमने इसके अंदर क्रिएटिविटी भी करनी है। इस तरह हम इसको सीधा करेंगे और इसके ऊपर दबाव की एक सिलाई लगा देंगे। तो लीजिए ये पैटर्न हमारा बनकर तैयार हो गया है, बिल्कुल रेडी है। लेकिन इसके जो कॉर्नर्स हैं इनको हमने अटैच करना है। मोती के साथ, पर्ल के साथ ऐसे अटैच कर देंगे। तो ऐसे हम मोती ले लेते हैं और फोर लेयर का धागा अपनी सुई में डाल लेते हैं। तो मोती हमने यहाँ पे गोल वाले लिए हैं। अभी क्या करेंगे, सबसे पहले जो ऊपर वाला ट्रायंगल है, ये जो छोटे वाला ट्रायंगल है, इसको पहले इसके साथ अटैच करना है, क्योंकि ये भी हमारा ट्रायंगल उठना नहीं चाहिए। यहाँ पे हमने बिल्कुल छोटे वाला मोती लिया है, बिल्कुल जो ज़ीरो नंबर का मोती होता है वो वाला लिया है। इसको हम इस तरह अटैच कर देते हैं। अब आगे वाले ट्रायंगल में हम इसको टांके को लगाते हैं और उसके दूसरे वाले ट्रायंगल को सामने इसके साथ जोड़ देते हैं। जोड़ने के लिए इसमें एक मोती लगेगा। ये थोड़ा सा हम इसके अंदर ऐसे छोटा सा एक मोती डाल देते हैं। मोती मैं दोनों छोटे ही डाल रही हूँ, अगर यहाँ पे बड़ा डालूंगी तो ये छुप जाएगा। वो आपकी चॉइस रहेगी छोटा या बड़ा मोती लगाने की। तो इस तरह हम मोती को ऐसे लगा देते हैं और अगले वाले ट्रायंगल में निकाल लेते हैं।
तो ये बहुत ही सुंदर सा डिज़ाइन बनता है, आप इसे एक बार ट्राई करके देखिएगा और आपके जो प्लाजो का लुक है वो बहुत अच्छा हो जाएगा। बाजू के आगे बनाइए, अगर आप शर्ट की लेंथ कम है तो उसमें भी आप बना सकते हैं। इस तरह इस मोती को भी हम इसके साथ अटैच कर देते हैं। ये देखिए यहाँ पे तीन मोती आ जाएँगे लाइन में और ये लगे हुए बहुत सुंदर लगते हैं। टांके को आप नीचे से पक्का कर दीजिए और यहाँ पे टांके को कट कर दीजिए। इसी तरह हमने पूरे में मोती लगा देने हैं। ट्रायंगल को जोड़ने का तरीका तो बता दिया है। अब ये जो पट्टी है इसको अभी हम यहाँ पे बो स्टाइल दे देंगे थोड़ा सा। इसके पहले बीच में टांका निकाल लेते हैं। उसी टांके को हमने इधर से भी उठाना है साइड से और दूसरी साइड से भी उठाना है और दोनों को खींच के एक टक कर देना है। दोनों को यहाँ पे टांकों को आपस में मैच कर देना है तो यहाँ पे एक बो बन जाएगी। अगर इसके नीचे बीच में आप एक मोती डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं, अगर नहीं डालना चाहते हैं तो इसी तरह आप टांके को बंद कर दीजिए। तो लीजिए ये वाला पैटर्न भी आपने इसी तरह बना लेना है पूरे में और बनाकर मैं आपको दिखाती हूँ। वही वाला छोटा वाला मोती है जो वो मैं इसके अंदर डाल रही हूँ और यहाँ पे टांके को पीछे पक्का कर देते हैं और ऐसे ही पूरे पैटर्न को रेडी कर लेते हैं। तो लीजिए ये हमारा सारा पैटर्न बनकर तैयार हो गया है, बहुत ही सुंदर लग रहा है। अब हम क्या करेंगे, ये जो पीछे वाला पेपर है इसको निकाल देंगे। इसको निकालने के बाद इसका लुक देखेंगे बहुत ही बढ़िया आता है, पेपर इजीली निकल जाता है। इसको हमने इस तरह निकाल दिया है और अब देखिए ये डिज़ाइन हमारा रेडी है। बिल्कुल कम मेहनत में और बहुत ही सुंदर सा ये डिज़ाइन बनकर तैयार हुआ है। आपको ये डिज़ाइन कैसा लगा है हमें बताइएगा ज़रूर। अब थोड़ा सा एक काम और कर देते हैं, इसके नीचे हमने बिल्कुल जो सेकंड वाला कलर था उसके साथ की एक लेस लगा देनी है, उससे जो इसकी ग्रेस है और भी अच्छी आ जाएगी। ये ऑप्शनल है हंड्रेड परसेंट, अगर आपके पास लेस है कोई तो लगाएँ, अगर नहीं है तो नहीं भी छोड़ भी सकते हैं इसको आप। लेस लगाने के बाद और भी ये खूबसूरत लग रहा है। आपको ये डिज़ाइन कैसा लगा है, आप अपने किसी भी प्लाजो में बाजू में इसको बनाइए और अपने सूट का लुक डबल कर लीजिए। इसको हम फोल्ड करके सिलाई लगा देंगे और फिर ये डिज़ाइन हमारा परफेक्ट रेडी है। आप अपने एक कमेंट के साथ अपना रिव्यू दे सकते हैं। आपको हमारे वीडियोस कैसे लगते हैं प्लीज़ आप हमें बताइएगा ज़रूर। Thank you for watching this video.